जै श्री राम, जै हनुमान दोस्तों, आपका स्वागत है, हमारे यूट्यूग चेनल सरोज अस्ट्रो में आज हम जानने वाले हैं कि सपने में काला भालू देखना कैसा होता है, या सपने में काले भालू का शिकार करना कैसा होता है, दोस्तों हिंदू धर्म में भालू के य जामबंत जी की अहम भूमिका थी, रिंच एक भालू की ही प्रजाती है, दोस्तों बहुत से लोग भालू को एक हिंसत, जानवर के रूप में देख लेते हैं, इसलिए इसे अशुब मानते हैं, अगर सपने में काला भालू दिखाए देता है, तो ये सपना आपके लिए अश और उनसे अंजाने में हुई गलती के लिए माफी मांगनी चाहिए, अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूग चेनल सरोज आस्ट्रो को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लें, ताकि आप हमसे जुड़े रहें, इसके साथ बेल आइक अगर आप सक्चे मन से शिवजी को पूझते हैं, तो निश्चत ही आपकी मनोकामना पूर्ण होगी, क्योंकि शिवजी को भोले बाबा कहा गया है, अब बात करते हैं, सपने में भालू के साथ खेलना कैसा होता है, दोस्तों भालू कोई खेलने वाली चीज नहीं, भालू एक हिंसक और जंगली जानवर है, है वो कभी भी पालतू नहीं हो सकता, अगर आप एक भालू के खिलोने यानि टेडी बियर के साथ खेलते हैं, तो समझ में आता है, लेकिन एक जंगली भालू से खेलना अपनी मौत को आमंतरन देने जैसा है, सपने में आप खुद को एक बड़े से जंगली भालू के साथ खेलते हुए देखते हैं, तो ये सपना आपके लिए शुब संकेत नहीं माना जाता, ये सपना बताता है कि आने वाले दिनों में जानबूच कर ऐसी गलती करने वाले हैं, जिसके कारण आपको बहुत बड़ा नुकसान देखने को मिलेग इस नुकसान के आप खुद जिम्मेदार होने वाले हैं, अब बात करते हैं। लेकिन ज्यादातर भालू अकेले रहना पसंद करते हैं, इसलिए भालू खुंखार और हमलावर होते हैं, कई शिकार के लिए हमला करते हैं। जबकि कई भालू अपनी आत्मरक्षा के खत्रे को देखते हुए हमला करते हैं, दोस्तों सपने में आप एक भालू को शिकार करते हुए देखते हैं, तो ये सपना आपकी वर्तमान स्थिती को बयान करता है। ये सपना बताता है कि आप वर्तमान समय में अपने कार्यक्षेतर में सफल बनने के लिए आप बहुत ज्यादा महंत कर रहे हैं, और आप अगर इसी प्रकार लंबे समय तक लगे रहोगे, तो निश्चित की कुछ ही समय में आपकी गिंती सफल इंसानों में की जाएगी, कह अगर आपको हमारी विडियो अच्छी लगी, तो इस विडियो को लाइक करें, और हमारे चैनल सरोज आश्ट्रो को सब्सक्राइब करें, तो दोस्तों मिलते हैं अगली विडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जै श्री राम, जै हनुमार